हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
पैसा सबको अच्छा लगता है, शायद ही ऐसा कोई होगा जो इस मोहमाया से दूर रहना चाहता होगा। और आज के डेट में तो इन्वायरमेंट को देखकर ऐसा लगता है कि जिसके पास पैसे हैं सिर्फ उसी को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। लेकिन हमेशा याद रखना, कुछ काम साइलेंटली किए जाएं तो ज़्यादा अच्छा होता है, ना कि हर बात पर ढोल नगाड़े बजाकर। चलिए बढ़ते हैं आज की कंपनी Share की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Ansal Housing Limited company का business promotion, construction and development of integrated townships, residential और commercial complex, multi storey buildings, flats, houses, apartment और शॉपिंग मॉल्स में है। सबसे पहले रिसेंट न्यूज़ की ओर चलते हैं, जहां पर HDFC ने कल 11 लाख शेयर्स बेच दिए अंसल हाउसिंग कंपनी के 8.01 प्राइस पर। दूसरी ओर रमेश शाह ने इसी कंपनी के 3 लाख शेयर्स खरीदे 8.02 के प्राइस पर। 47.5 करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी के Share का current market price 8, book value 36.5, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.22 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से, जो कि प्रोस के अंडर आता है। March end financial year results तो अभी डिस्क्लोज हुए नहीं, लेकिन जब आप बैलेंस शीट को देखेंगे तो बोरोइंग्स हमें कम होती नजर आई, जो 628 करोड़ से कम होकर 414 करोड़ रह गई। प्रोमोटर्स की एडुकेट होल्डिंग 52.97% है, लेकिन pledge as percentage of promoter share 77.26%, जो कि नेगेटिव पॉइंट मानता हूं मैं। ऐसी कंपनी को शॉर्ट टर्म में छोटे मोटे गेन के लिए कंसिडर किया जा सकता है, लेकिन इस कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे दिखाई नहीं देते। डेटर डेज भी 167 से बढ़कर 240 डेज हो गए। कोविड ने इस सेक्टर की कंपनी पर इंपैक्ट काफ़ी डाला है। फ्री कैश फ्लो 59.2 करोड़ का अवेलेबल जरूर है, लेकिन मेरे को प्रोज के मुकाबले कौन से ज़्यादा दिखाई दिए। आप सोचेंगे कि कंपनी का प्रॉफिट कंसिस्टेंट होगा तो इसका जवाब होगा बिल्कुल नहीं। साथ ही प्रॉफिट मार्जिन भी स्टेबल दिखाई नहीं देते, लेकिन कंपनी ऑपरेशन से कैश जरूर जनरेट कर लेती है और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स को भी पूरा करती है। देखो, हम थोड़े बहुत अच्छे लेवल्स की एक्सपेक्टेशंस जरूर कर सकते हैं। फिलहाल तो Share अपनी बुक वैल्यू से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है, तो अभी उम्मीद है कि स्टॉक अप ट्रेंड की ओर जा सकता है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.